Welcome to Genique Education. अब हम आगे थोड़े से टाइप ऑफ सिग्नल्स के बारे में कंटिन्यू करते हैं जो कि आपको बार-बार आएंगे। जैसे जब मैं फोरियर ट्रांसफॉर्म की प्रॉपर्टीज़ बताऊंगा या फोरियर सीरीज की प्रॉपर्टीज़ बताऊंगा या जेड ट्रांसफॉर्म या लैप्लास, तो वहाँ पे आपको आएंगे टाइप ऑफ सिग्नल के बेसिस पे आप किस तरह का जेड ट्रांसफॉर्म होगा, किस तरह का फोरियर ट्रांसफॉर्म होगा। जैसे आपने पढ़ा होगा अगर, तो रियल सिग्नल अगर मैं लेता हूँ, ए पीरियोडिक रियल सिग्नल, तो जिसका फोरियर ट्रांसफॉर्म आप कभी भी निकालोगे that will always be even conjugate in nature होगा, इवन कॉन्जुगेट टाइप का होगा उसका फोरियर ट्रांसफॉर्म फोरियर डोमेन में। तो उसकी एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो किस टाइप का होगा उससे उसकी एनालिसिस आप बहुत सारी चीज़ें आप देख के बता सकते हो कि इसका बिहेवियर कैसा होगा। तो ये कम्युनिकेशन में आपको बहुत हेल्प करता है, क्योंकि कम्युनिकेशन में नॉर्मली जो आप रियल टाइम डोमेन में ही सिग्नल को डील करते हो। मैं जैसे स्पीच अभी बोल रहा हूँ, ये एक रियल टाइम सिग्नल है, ये कॉम्प्लेक्स वैल्यूड सिग्नल नहीं है। लेकिन इवन कॉन्जुगेट जो फोरियर ट्रांसफॉर्म होगा वो कॉम्प्लेक्स टाइप का होगा, क्योंकि कॉन्जुगेट जहाँ पे आया कॉन्जुगेट का पिक्चर में आता है। जब आपका कहाँ पे जाता है सिग्नल टाइप, जब आपका कॉन्जुगेट टाइप का या कॉम्प्लेक्स टाइप का सिग्नल होता है तब कॉन्जुगेट आप पढ़ते हो, ठीक है। तो इवन और ऑड बहुत इंपॉर्टेंट है कि इवन सिग्नल होगा तो उसका फोरियर ट्रांसफॉर्म भी इवन नेचर का होता है, ऑड सिग्नल होगा तो उसका फोरियर ट्रांसफॉर्म भी ऑड नेचर का होता है। तो ये सिग्नल थोड़े से इंपॉर्टेंट है, इवन और ऑड बहुत इंपॉर्टेंट है। जब फोरियर सीरीज बताऊंगा तो रियल और इवन सिग्नल का आपने पढ़ा होगा कि उसमें केवल कोसाइन टर्म्स आते हैं और डीसी टर्म आ सकता है। ऑड सिग्नल होगा तो उसमें केवल साइन टर्म्स आएंगे। तो वहाँ पे इसी पे डिपेंड करेगा कि सिग्नल इवन नेचर का है कि ऑड नेचर का है, तो वहां से आप सीधे रिलेट कर दोगे। तो इसलिए आपको पहचानने भी आना चाहिए। राइट साइडेड सिग्नल और लेफ्ट साइडेड सिग्नल कहाँ पे आप पढ़ोगे, जब मैं पढ़ाऊंगा जेड ट्रांसफॉर्म, लैप्लास ट्रांसफॉर्म, तो वहां जैसे आप पढ़ोगे राइट साइडेड सिग्नल है अगर, तो वहां पे उसका जो आरओसी होगा, जो रीजन ऑफ कन्वर्जेंस है in case of Laplace transform, in case of Z transform, ये बार बार पिक्चर में आपको आएगा। तो उसका आरओसी राइट साइडेड का हमेशा राइट साइडेड नेचर का होता है, लेफ्ट साइडेड का हमेशा लेफ्ट साइडेड नेचर का होता है। बाउंडेड और अनबाउंडेड सिग्नल कब आएंगे पिक्चर में, जब आप सिस्टम की क्या चेक करोगे, स्टेबिलिटी। बाउंडेड इनपुट अगर दूं, अगर बाउंडेड आउटपुट आ जाए तो आप कहते हो कि बीबो स्टेबल सिस्टम है। अगर सारे बाउंडेड इनपुट सिग्नल जितने पॉसिबल हैं सबको मैं अप्लाई करूं किसी सिस्टम पे और हर केस में बाउंडेड आउटपुट आ जाए तो कहेंगे सिस्टम क्या है, स्टेबल है। अगर किसी एक भी बाउंडेड इनपुट के लिए आउटपुट आपका अनबाउंडेड नेचर का आ गया तो सिस्टम अनस्टेबल हो जाएगा। चाहे वो 100 बाउंडेड इनपुट के लिए 100 बाउंडेड आउटपुट जनरेट किया हो, लेकिन 101 में बाउंडेड इनपुट के लिए अगर उसने अनबाउंडेड आउटपुट जनरेट कर दिया तो हमेशा वो कहाँ कहा जाएगा, अनस्टेबल सिस्टम। सारे बाउंडेड इनपुट के लिए अगर वो बाउंडेड आउटपुट जनरेट करता है then only it is called as stable system. एक के लिए भी फेल हुआ तो वो फेल हो जाएगा।
और उसके बाद कॉजल और नॉन कॉजल और एंटी कॉजल भी आपके पिक्चर में आते हैं। जैसे मैं कहूँ एलटीआई सिस्टम है कोई, अगर उसकी वैल्यू वो कॉजल सिग्नल है, अगर उसका रिस्पॉन्स, तो वो सिस्टम भी कॉजल हो जाता है। आगे पढ़ेंगे हम एलटीआई सिस्टम के बारे में जब एनालिसिस करेंगे तो कॉजल सिग्नल क्या होता है, नॉन कॉजल और एंटी कॉजल, इन दोनों में बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहती है कि नॉन कॉजल और एंटी कॉजल में डिफरेंस क्या है। तो एक कर, एक एक करके डिस्कस करते हैं और कैसे पहचानेंगे वो भी डिस्कस करेंगे। कई बार आपको ग्राफ के फॉर्म में दिया होगा तो आपको देख के पता लग जाना चाहिए कि ये इवन नेचर का है, ऑड नेचर का है, किस नेचर का है। और ऐसा जरूरी नहीं कि हर सिग्नल इवन और ऑड नेचर का होगा भी, वो हो सकता है ना तो इवन हो ना तो ऑड हो, है ना। तो पहले पढ़ते हैं इवन। इवन सिग्नल क्या होता है, तो मैं आपने पढ़ा होगा, मैं थोड़ा सा फास्ट चलूंगा यहाँ पे। F of T is equal to क्या है, एफ ऑफ माइनस टी। और मैंने बताया था अगर एफ ऑफ माइनस टी आपको फाइंड आउट करना है तो आप क्या करते हो, आप करते हो मिरर इमेज ले लेते हो अबाउट वाई एक्सिस। क्या लेते हो आप, mirror image about Y axis. अगर mirror image about Y axis लेने के बाद भी सेम सिग्नल जनरेट हो गया, यही तो कह रहा है कि एफ ऑफ माइनस टी आप फाइंड आउट करो, अगर वो एफ टी के बराबर ओरिजिनल सिग्नल के बराबर आ गया तो आप क्या कहोगे, सिग्नल इज इवन सिग्नल। मतलब मिरर इमेज लेने के बाद सेम सिग्नल जनरेट हो जाए, ये कब पॉसिबल है कि सिग्नल का जो राइट हाफ में है टी ग्रेटर देन जीरो के लिए जैसा शेप है वैसा एग्जैक्ट मिरर इमेज शेप कहां पे एग्जिस्ट करता है, लेफ्ट में भी एग्जिस्ट करता है। तभी मिरर इमेज लेने के बाद फिर से ओरिजिनल सिग्नल क्या जनरेट हो जाएगा, एफ टी जनरेट हो जाएगा। जैसे मैं ये सिग्नल आपको दे दूं माइनस वन से वन, ये वन है। अब अगर ध्यान से देखो, अगर सिग्नल जैसा जीरो से वन के बीच में या जीरो से इंफिनिटी के बीच में, सेम सिग्नल जीरो से कहां के बीच में, माइनस इंफिनिटी के बीच में एग्जैक्ट मिरर इमेज है, तब कहोगे सिग्नल कैसा इवन। अगर ग्राफ से पहचानना हो, अगर आपको इक्वेशन से पहचानना हो तो ये वो चीज सेटिस्फाई कर रहा हो, आप टी को माइनस टी से रिप्लेस करोगे एफ टी में, अगर सेम सिग्नल आ गया एफ टी तो आप कहोगे सिग्नल इवन है। ग्राफ से लेकिन पहचानना आपको आना चाहिए, क्योंकि जब आपको फोरियर सीरीज के क्वेश्चंस आएंगे वहां पे आपको ग्राफिकल फॉर्म में क्वेश्चन गिवन होगा, तो आपको ग्राफ से देख के पता चलना चाहिए कि सिग्नल इवन है कि ऑड है। तो यहां पे आपको कुछ नहीं करना है, एक हाफ में सिग्नल को लो, अगर जीरो से इंफिनिटी में जैसा दिख रहा है वैसा माइनस इंफिनिटी से जीरो में भी दिख रहा है तो सिग्नल इवन है, अगर ऐसा नहीं है तो सिग्नल इवन नहीं है। अब सिग्नल इवन नहीं है तो ऑड हो सकता है या नाइदर इवन नॉर ऑड, है ना। अब जैसे मैं इसी सिग्नल को अगर ले लेता माइनस टू से यहां तक और यहां जीरो से वन, तो अब ये नाइदर इवन नॉर ऑड में चला गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां तो जीरो से वन में एग्जिस्ट करता है, इसकी मिरर इमेज यहीं तक एग्जिस्ट करती, तो जैसा ये यहां पे है वैसा क्या इसमें है? नहीं है। यहां जीरो से वन में है सिग्नल, यहां जीरो से माइनस टू में है, तो एग्जैक्ट मिरर इमेज नहीं दिख रही है, तो ये सिग्नल इवन नहीं है सिंपली। अब ऑड सिग्नल क्या होगा? ऑड सिग्नल में कुछ नहीं करना है, ऑड सिग्नल और ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां पे एक और माइनस ऐड हो जाता है। अब देखो ये माइनस कहां ऐड हुआ, एम्पलीट्यूड में ऐड हुआ कि नहीं? जब मैंने कहा t को माइनस टी से रिप्लेस करोगे तो आप क्या करते थे, मिरर इमेज लेते थे अबाउट व्हाट, वाई एक्सिस। अगर मैं एम्पलीट्यूड में ए की जगह माइनस ए लग दूं, जैसे मैं कहूं यहाँ पे एम्पलीट्यूड ए है, ये है मान लो A of U T, A into U T L मैंने खींचा है। अगर मैं कहूँ minus A into U T plot करो, मतलब मैंने बाहर माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, तो क्या होगा, जहाँ ए है वहाँ एम्पलीट्यूड कितना हो गया, माइनस ए माइनस वन से मल्टीप्लाई करने के बाद, तो आपने क्या ले लिया, mirror image about what, X axis, mirror image about X axis. तो ऑड में जब चेक करना होता है तो मिरर इमेज वाई एक्सिस के अबाउट भी चेक करना पड़ता है, मिरर इमेज एक्स एक्सिस के अबाउट। तो ऑड को पहचानना थोड़ा सा टफ होता है। देखो कैसे पहचानोगे, जैसे मैं एक ऑड सिग्नल लेके ही बताता हूं आपको। ये वन है, मान लो ये टू है, ये कितना है, माइनस टू है। तो जब आठ सिग्नल आपको पहचानना है, कुछ नहीं आपको करना है, ग्राफिकल फॉर्म में आपको क्या करना है, एक हाफ में सिग्नल को कंसीडर करो, एक हाफ में मानो कुछ भी अभी नहीं दिख रहा है आपको, ठीक है। मैंने राइट हाफ कंसीडर कर लिया, कहां से कहां तक, जीरो से इंफिनिटी वाला। इसकी मिरर इमेज ले लो। मिरर इमेज लेने का मतलब क्या, अबाउट वाई एक्सिस। आप F of minus T find out करो, तो इसकी मिरर इमेज लोगे इस वाले की, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, डॉटेड लाइन से जो बनाया है। मैंने इसको फिक्स रखा लेफ्ट हाफ वाले को, केवल मिरर इमेज किसकी ले ली मैंने, राइट वाले पार्ट की, अबाउट वाई एक्सिस, तो वो लेफ्ट में चला गया। अब अगर लेफ्ट वाले को फिक्स रखा था, केवल राइट वाले की मिरर इमेज ली, अगर जो यहां पे आ गया वो एक दूसरे के मिरर इमेज दिख रहे हैं, किसके अबाउट, एक्स एक्सिस के अबाउट, तो कहोगे सिग्नल ऑड है। अगर मिरर इमेज नहीं दिख रहा है तो सिग्नल ऑड नहीं है। ऑड नहीं है तो कुछ भी हो सकता है, इवन हो सकता है, नाइदर इवन नॉर ऑड, कुछ भी हो सकता है। तो मिरर इमेज केवल एक हाफ की लो अबाउट वाई एक्सिस, दूसरे को फिक्स रखो, उसके बाद देखो वो आपस में जो फिक्स वाला पोर्शन और जो मिरर इमेज एक्स वाई एक्सिस के अबाउट आया, वो दोनों आपस में अगर एक्स एक्सिस के अबाउट मिरर इमेज हैं तो सिग्नल ऑड होगा, अदरवाइज सिग्नल ऑड नहीं होगा। जैसे मैं एग्जांपल दूं आपको अगर इस सिग्नल की, जो अभी मैं पढ़ाऊंगा आपको, किसमें, इसी सिग्नल को बार बार पीरियोडिक पीरियोडिक सिग्नल बना सकता हूं मैं, इसी को बार बार रिपीट करके, ठीक है। तो ये आपके फोरियर में आएगा। अब मैं इसको कहूं पहचानो इवन सिग्नल है कि ऑड सिग्नल है, तो देखो ये वन दे दिया, ये माइनस वन दे दिया, मान लो ये ए दे दिया और ये माइनस ए। तो आपको कुछ नहीं करना, एक हाफ को फिक्स रखा, दूसरे हाफ की मिरर इमेज, अब इसकी मिरर इमेज लोगे तो क्या आ जाएगा, इस तरह से आ जाएगा। अब मिरर इमेज लेने के बाद देखो ये दोनों आपस में एक दूसरे के मिरर इमेज है कि नहीं, एक्स एक्स के मिरर इमेज है, तो ये सिग्नल कैसा हो गया, ऑड सिग्नल हो गया। ये सिग्नल कैसा हो गया, ऑड सिग्नल। तो एक हाफ को फिक्स रखो, दूसरे की मिरर इमेज वाई एक्सिस के अबाउट लो, फिर आपस में चेक करो जो हाफ फिक्स रखा था वहां पे वो दोनों एक्स एक्सिस के अबाउट मिरर इमेज हैं क्या, अगर मिरर इमेज हैं तो सिग्नल ऑड है, नहीं है तो सिग्नल ऑड नहीं है। अब जैसे इसमें एक एग्जांपल मैं और देता हूं आपको, तो इवन ऑड पहचानना बहुत ज़रूरी है। फोरियर सीरीज जब करेंगे तो वहां पे ये चीज़ बहुत पिक्चर में आपको आएगी, तो देख के आपको ग्राफ से निकालना आना चाहिए।
ऐसा नहीं है, ठीक है। इसी तरह से ये हो सकता है रिपीट करे ना बार बार। ये सिग्नल मैंने बना दिया, ये सपोज ए है और दिस इज माइनस ए। आपको कई बार देख के ये लगेगा this signal is odd signal. मैंने एक पीरियोडिक सिग्नल बनाया, मान लो ये टी बाई टू है माइनस टी बाई टू है, तो ये वाला पोर्शन अब बार बार रिपीट करेगा। पीरियोडिक केस में भी आपको कुछ नहीं करना है, पीरियोडिक सिग्नल के केस में भी आप minus T by two to T by two signal को केवल कंसीडर करो, वहीं से आप बता सकते हो ऑड है इवन है कैसा है। बार बार सारे पीरियड को चेक करने की जरूरत नहीं। अगर एक पीरियड कंसीडर करने पे वो इवन आ गया तो वो इवन ही होगा, एक पीरियड कंसीडर करने पे अगर वो ऑड आ गया तो वो हमेशा ऑड ही होगा। तो मैं एक पीरियड कंसीडर कर लूंगा, कहां से कहां, minus T by two to T by two, एक लेफ्ट हाफ में आधा पीरियड आधा राइट में, हमेशा यही करना है। अब देखो ये सिग्नल देख के बहुत लोगों को लगेगा कि it is a odd signal, but ऐसा नहीं है। अभी ध्यान से देखो क्या होगा, आप देखो इसको फिक्स रखो, इसकी मिरर इमेज लो, इसकी मिरर इमेज लूंगा तो ये वाला पोर्शन डॉट डॉट यहाँ आ जाएगा जो टी बाई टू पे है माइनस टी बाई टू पे, और ये वाली लाइन कैसे आएगी दिखेगी मिरर इमेज में ऐसे। अब देखो ये दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज दिख रहे हैं क्या अबाउट वाई एक्स एक्सिस, ये दोनों नहीं दिख रहे हैं। अगर दिखते तभी आप क्या कह पाते, this signal is odd signal, mirror image नहीं है तो ये ऑड सिग्नल नहीं है। अब वो इवन हो बाकी कुछ और हो, नाइदर इवन नॉर ऑड, वो अलग बात है, लेकिन ये ऑड सिग्नल नहीं है। तो ये कई बार आपको लगता है देख के कि ये ऑड है, बट उसको आपको चेक करने आना चाहिए। और ऑड अगर आपने मान लिया फिर फोरियर सीरीज कोफिशिएंट पूछा जाएगा तो बहुत लोग इसका गलत आंसर देंगे कि इसमें केवल साइनोसाइडल कोफिशिएंट होगा, वो आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि ये ऑड सिग्नल एक्चुअल में है ही नहीं जो आपको देख के लग रहा था। तो हमेशा एक हाफ को फिक्स रखना है, दूसरे हाफ की मिरर इमेज लेनी है अबाउट वाई एक्सिस। देन अगर जो फिक्स पोर्शन और मिरर इमेज के बाद जो पोर्शन आया वो आपस में एक्स एक्सिस के अबाउट भी मिरर इमेज हैं तो आपका सिग्नल ऑड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। और अगर पीरियोडिक सिग्नल है तो मैंने क्या कहा, उसका एक पीरियड कंसीडर करना हमेशा कहां से कहां, minus T by two to T by two, उसको चेक कर लो ऑड है कि इवन, वहीं से पता चल जाएगा। जैसे मैं कॉस बनाता हूं आपको, एक को, को साइनोसाइडल सिग्नल इस तरह का होता है, मान लेते हैं इसका टाइम पीरियड क्या है टू पाई, यहाँ टू पाई कहीं यहाँ आएगा टू पाई, ठीक है।
यहाँ ये यहाँ होगा पाई, पाई पे माइनस वन होता है, ये पाई बाई टू पोर्शन है, यहाँ पे वैल्यू होगी ये माइनस पाई बाई टू होगा, ये वैल्यू पाई होगी, और यहाँ पे कहीं होगा माइनस टू पाई। अब अगर इसको मुझे चेक करना हो इवन है कि ऑड है, कास आपने पढ़ा होगा कि कॉस सिग्नल कैसा होता है, ऑड इवन नेचर का होता है, sinusoidal signal is odd nature की होती है ना, ओरिजिनल है ना। अब मैं एक पोर्शन कंसीडर करूंगा, इसका टाइम पीरियड कितना है, जीरो टू टू पाई, यही चीज बार बार रिपीट करेगी। तो मैंने इसको कहां से कहां कंसीडर कर लिया, only from minus pi to plus pi, ठीक है, बाकी सारी चीजें मैंने मिटा दी। अब मैंने एक हाफ को फिक्स किया, दूसरे हाफ की मिरर इमेज ले ली, किसी की भी ले लो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसकी मिरर इमेज लूंगा यहाँ पे तो कैसा आ जाएगा, अब ध्यान से देखो, इसकी मिरर इमेज मैं लूंगा अबाउट, अबाउट वाई एक्सिस, तो कैसा आएगा ये, अगर मैं ध्यान से लेता हूं तो ये वाला पोर्शन कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, और ये वाला पोर्शन जो पाई बाई टू टू है वो यहाँ आएगा तो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। तो ये पाई बाई टू पॉइंट है, ये क्या पॉइंट है, पाई पॉइंट है। तो अगर देखो मिरर इमेज, अगर यहाँ ध्यान से भी देखो, यहाँ मिरर इमेज लेने की जरूरत भी नहीं थी, जैसा वो जीरो टू इस तरफ है टी बाई टू में, वैसा ही वो कहां से है, zero to minus T by two, exact mirror image है अबाउट व्हाट, वाई एक्सिस। तो ये कैसा सिग्नल हो गया, इवन के लिए तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, जैसा जीरो टू टी में दिख रहा है, जीरो टू इन्फिनिटी में, वैसा जीरो टू माइनस इन्फिनिटी में दिखे तो सीधे सिग्नल क्या हो गया, इवन। लेकिन यही अगर आपको देखना होता किसको, साइनोसाइडल को, तो ये सीधे सीधे इवन सिग्नल दिख रहा है, जैसा ये राइट में है वैसा ये क्या है, लेफ्ट में। तो मिरर इमेज अगर अबाउट वाई एक्सिस है, F T is equal to F of minus T है, तो सिग्नल कैसा हो जाएगा, इवन सिग्नल। मैं साइनोसाइडल बनाता हूं, मैं पीरियड टू पाई ले लेता हूं। तो अभी हम एक सिग्नल लेते हैं, साइन सिग्नल लिया मैंने, जिसका टाइम पीरियड मैंने मान लिया टू पाई। तो ये एक, एक साइकिल है, फिर ऐसे साइकिल रिपीट करेगी। मैंने क्या कहा, अगर इसको चेक करना है इवन या ऑड, तो आपको एक पीरियड लेना है minus T by two to T by two, तो माइनस पाई से पाई तक लिया मैंने, बाकियों को आपके लिए मान लेते हैं कि एग्जिस्ट ही नहीं करता है। ऑड और चेक, ऑड चेक करने का एक ही तरीका है, ऑड हो सकता है ये, क्योंकि एग्जैक्ट मिरर इमेज अगर हो जाती अबाउट वाई एक्सिस तो सीधे सिग्नल इवन हो जाता है। अगर मिरर इमेज हो सिग्नल का, जैसा जीरो टू इन्फिनिटी में दिख रहा है वैसा जीरो टू माइनस इन्फिनिटी में दिख रहा है, तो सिग्नल सीधे इवन हो गया। लेकिन ऐसा यहाँ है क्या, नहीं है, मतलब इवन तो नहीं है, तो ऑड हो सकता है। तो ऑड चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, minus T by two to zero को फिक्स कर दिया, zero to T by two की पहले मिरर इमेज लो अबाउट वाई एक्सिस, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा यहाँ डॉट डॉट, ये इसकी मिरर इमेज लोगे तो क्या आ जाएगा, इसका मिरर इमेज यहाँ आ गया। मिरर इमेज लेने के बाद आपको चेक करना है, जहां मिरर इमेज ले लिया अब ये यहाँ पहुंच गया, अब हमको जो फिक्स पोर्शन था वहां केवल चेक करना है, ये वाले पोर्शन को अब भूल जाओ, इसकी मिरर इमेज लेके आपने यहाँ पहुंचा दी। अब ये दोनों जो फिक्स है और जो मिरर इमेज लेके अभी आया, ये दोनों आपस में मिरर इमेज अगर हो गए about X axis, about T axis, then this will be ऑड सिग्नल अगर नहीं हुए तो ऑड सिग्नल नहीं है, इवन तो था ही नहीं तो neither even nor odd category में चला जाता है। यहाँ है कि नहीं है? इसीलिए साइन सिग्नल आपने पढ़ा होगा, साइन सिग्नल हमेशा क्या होता है? ऑड सिग्नल होता है। ओरिजिनल साइन सिग्नल जिसमें फेज शिफ्ट ना हो फाई का, sine omega naught t, cos omega naught t even होगा, लेकिन sine omega naught t plus phi कर दोगे तो वो नाइदर इवन नॉर ऑड में चला जाएगा। शिफ्ट के बाद वो ओरिजिनल सिग्नल नहीं रहेगा, तब आप नहीं कह सकते कि जो इवन होगा कि ऑड होगा। वो फेज शिफ्ट फाई पे डिपेंड करेगा कि वो इवन रह जाएगा कि ऑड। पाई बाई टू की शिफ्टिंग कर दोगे वो कॉस बन जाएगा, sine pi by two plus theta क्या होता है? कॉस थीटा, तो वो इवन में चला जाएगा। तो फेज शिफ्ट करने पे नेचर बदल सकता है, लेकिन original sine t, original cos t, original cos omega naught t या original sine omega naught t हमेशा क्या होते हैं? Cos omega naught t is always even nature, sine omega naught t is always odd nature, है ना, सिंपली। ठीक है, तो इस तरह से पहचानते हैं इवन और ऑड। अभी आपने अब इवन कॉन्जुगेट, जब आप कॉम्प्लेक्स डोमेन में जाओगे तो इवन की जगह एक सिग्नल आएगा इवन कॉन्जुगेट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए। अभी आपने कहा था अगर एफ टी किसके बराबर हो जाए, F of minus T, N से रिप्लेस कर दोगे तो N, f of n is equal to f of minus n, तो डिस्क्रीट के लिए अलग से डिस्कशन करने की जरूरत नहीं, बस टी को रिप्लेस कर दोगे एन से। ठीक है, ये था किसका, इवन का रिप्रेजेंटेशन। अगर f t is equal to f of minus t है तो ये सिग्नल कैसा है, इवन सिग्नल है। अगर यहीं पे मैं कॉन्जुगेट लगा दूं दूसरे साइड, इस साइड लगाओ कॉन्जुगेट या इस साइड, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर इसका मैं दोबारा कॉन्जुगेट ले लूंगा तो कॉन्जुगेट यहाँ आ जाएगा, और कॉन्जुगेट का दो बार कॉन्जुगेट किसी चीज का लोगे तो ओरिजिनल चीज आ जाती है। तो एफ ऑफ माइनस टी का कॉन्जुगेट लिया तो एफ कॉन्जुगेट माइनस टी आया, दोबारा लोगे तो एफ ऑफ माइनस टी आ जाएगा। तो कॉन्जुगेट चाहे इधर लगाओ चाहे इधर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो एफ टी अगर एफ कॉन्जुगेट माइनस टी के बराबर हो गई, f t is equal to f of minus t था तो इवन था, इसको कहते हैं इवन कॉन्जुगेट सिग्नल। ये भी आपको पिक्चर में आएगा जब फोरियर ट्रांसफॉर्म पढ़ेंगे। ठीक है, अब देखो जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं इवन कॉन्जुगेट सिग्नल का, e to the power j omega naught t, f t is equal to e to the power j omega naught t. अब अगर ध्यान से देखो एफ ऑफ माइनस टी मैं पहले फाइंड आउट करता हूँ, टी को मैंने माइनस टी से रिप्लेस कर दिया, जहां जहां राइट साइड में टी है वहां माइनस टी रखो तो ई की power minus j omega naught t. इसका मैं कॉन्जुगेट फाइंड करता हूँ। कॉन्जुगेट फाइंड करने में क्या करना होता है आपको, कुछ नहीं करना होता, जे को रिप्लेस कर दो माइनस जे से, दूसरे साइड जे जहां जहां है वो माइनस जे कर दो, तो माइनस जे करोगे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और ये कितने के बराबर आ गया, एफ टी के बराबर आ गया कि नहीं। तो f conjugate minus t is equal to f t, this signal is called as even conjugate signal. अब इसकी एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है बहुत ही अच्छी, जो आपको याद रखनी है, जो बहुत काम आएगी आपको एनालिसिस करने में सिग्नल की। इसको अगर मैं लिखूं ध्यान से देखो, cos omega naught t plus j sine omega naught t होता है कि नहीं, e to the power j theta होता है, cos theta plus j sine theta. ध्यान से देखो इसका एक रियल पार्ट है और इसका जे के साथ वाले पार्ट को क्या कहते हैं, इमेजिनरी पार्ट, आपने कॉम्प्लेक्स पढ़ा होगा। Cos omega naught t signal कैसा होता है, अभी बताया था इवन नेचर का।
Sine omega naught t किस नेचर का होता है? ऑड नेचर का। तो ये हमेशा ट्रू होगा। अगर मैं कहूँ कोई सिग्नल इवन कॉन्जुगेट सिग्नल है, मतलब वो ये रिलेशन सेटिस्फाई कर रहा है, तो उसमें हमेशा ऐसा होगा, उसका जो रियल पार्ट होगा इवन नेचर का होगा और उसका ऑड पार्ट हो, उसका इमेजिनरी पार्ट हमेशा ऑड नेचर का होगा। बाय डिफॉल्ट ये प्रॉपर्टी आप याद रखिए कि इवन कॉन्जुगेट सिग्नल का जो रियल पार्ट होगा हमेशा इवन नेचर का होगा और जो इमेजिनरी पार्ट होगा हमेशा किस नेचर का होगा? ऑड नेचर का। ये बाय डिफॉल्ट हमेशा ट्रू होगा। Real part of a even conjugate signal will be always even in nature and imaginary part will always be odd in nature. ये हमेशा होगा तभी सिग्नल इवन कॉन्जुगेट हो पाएगा। ऑड कॉन्जुगेट सिग्नल फिर क्या होगा? जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा। अभी आपने पढ़ा था ऑड सिग्नल क्या होता है, F T is equal to minus F of minus T. अगर यही मैं कॉन्जुगेट लगा दूं, कॉन्जुगेट इधर लगाओ या इधर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये सिग्नल कैसा हो जाएगा? Odd conjugate signal. Odd signal में कॉन्जुगेट एक तरफ लगा दिया। अब इसका क्या एग्जांपल है, मैं ले लेता हूं एक एफ टी सिग्नल ले लेता हूं, जे इंटू जो अभी आपने लिया था उसमें जे से मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं, सीधे आपका आ जाएगा ऑड कॉन्जुगेट सिग्नल। अब देखो कैसे आएगा, पहले मैं F of minus T find out करता हूं, क्या आ जाएगा, जहां जहां टी है वहां वहां माइनस टी आ जाएगा, तो ये सिग्नल आ जाएगा। अब मैं इसका कॉन्जुगेट फाइंड करता हूं, क्या आ जाएगा, जहां जहां जे है वहां माइनस जे कर दो, ये आ जाएगा, यहाँ जे की जगह माइनस जे रखोगे तो प्लस आ जाएगा। अब दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई अगर मैं कर दूं तो मुझे एफ टी मिल रहा है क्या, ये आपको किसके बराबर आ गया F T, F T is equal to minus F conjugate minus T. ये कैसा सिग्नल है? Odd conjugate signal. अब मैं इसको एक्सपेंड कर देता हूं, ई की power j omega naught t क्या होगा, cos omega naught t plus j sine omega naught t, उसमें जे से मल्टीप्लाई करो क्या आ जाएगा, जे कास ओमेगा नॉट टी और j into j minus one आ जाएगा साइन ओमेगा नॉट टी। अब इस सिग्नल को मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, जो रियल पार्ट है वो साइनोसाइडल सिग्नल है, माइनस एम्पलीट्यूड से कोई सिग्नल पे फर्क नहीं पड़ता कि वो इवन है। साइन ओमेगा नॉट टी अगर ऑड सिग्नल है तो minus sine omega naught t भी ऑड होगा। एम्पलीट्यूड को चाहे ए लो, चाहे माइनस वन लो, चाहे माइनस टू, मैं कहूँ two sine omega naught t वो भी ऑड सिग्नल है, minus two sine omega naught t वो भी ऑड सिग्नल है। एम्पलीट्यूड से सिग्नल के नेचर पे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ऑड और इवन किससे चेक करते हो, टी से चेक करते हो, एम्पलीट्यूड से चेक नहीं करते हो। तो चाहे मैं a sine omega naught t signal को कहूँ, ए की वैल्यू माइनस वन लो, प्लस वन लो, माइनस टू लो, प्लस टू लो, पॉइंट फाइव लो, उससे सिग्नल के नेचर पे फर्क नहीं पड़ेगा, वो ऑड ही रहेगा। तो चाहे माइनस लो चाहे प्लस। तो ये रियल पार्ट है कि नहीं एफ टी का, वो किस नेचर का है, ध्यान से देखो, ऑड, और जो इमेजिनरी पार्ट है वो किस नेचर का, इवन। तो ये हमेशा ट्रू होगा। मैंने तो एक एग्जांपल दिया, आप जितने भी ऑड कॉन्जुगेट सिग्नल उठा के देखोगे उसका रियल पार्ट हमेशा ऑड नेचर का होगा, ऑड सिग्नल होगा, और उसका इमेजिनरी पार्ट हमेशा किस नेचर का होगा, इवन नेचर का। तो इवन कॉन्जुगेट में रियल पार्ट इज इवन, तो दूसरा वाला इमेजिनरी पार्ट कैसा बन गया, ऑड। जबकि ऑड कॉन्जुगेट में रियल पार्ट इज ऑड, तो जो ऑड कॉन्जुगेट है रियल पार्ट ऑड बनेगा, तो दूसरा वाला क्या बनेगा, इवन। तो ये आप याद रखिए, इवन कॉन्जुगेट सिग्नल का रियल पार्ट इवन होता है, इमेजिनरी पार्ट ऑड, और ऑड कॉन्जुगेट सिग्नल का रियल पार्ट ऑड होता है, इमेजिनरी पार्ट क्या होता है, इवन। ये हम फोरियर ट्रांसफॉर्म में बहुत यूज करने वाले हैं, तो इसको ध्यान से याद रखिएगा, है ना। तो ये आपका इवन और ऑड कॉन्जुगेट सिग्नल हो गए, ठीक है। तो जैसे ऑड था उसमें कॉन्जुगेट ऐड कर दो, सीधे सीधे कॉन्जुगेट ऐड करने का मतलब जे को माइनस जे से रिप्लेस करना किसी भी कॉम्प्लेक्स डोमेन में, ठीक है।